नमस्कार, अभिवादन स्वीकार कीजिए हरप्रीत कौर का। आप देख रहे हैं हमारा ये लाइव और इंटरैक्टिव सत्र हमारे ई विद्या चैनल नंबर 9 पर। जी हाँ, हमारी PMeVIDYA Class: IX, ये जो हमारा आज का सत्र है कक्षा जो 9 के हमारे छात्र हैं उनके लिए है। और हम आपको बता दें कि आज जो हमने विषय लिया है वो है हिंदी। हिंदी विषय के अंतर्गत आज हम सीखेंगे कबीर के सबद। कबीर के सबद को हम पढ़ेंगे, उनके भावार्थ को समझेंगे और भी बहुत चीज़ें आज के इस सत्र में हमारे सामने आने वाली हैं। लेकिन हम आपको बता दें कि हमारा जो ये सत्र है आप कुछ ही देर में हमारे YouTube channel NCERT official पर भी देख पाएंगे जब हम इसे वहाँ पर अपलोड कर देंगे। फिलहाल, फिलहाल आप इसे हमारे PMeVIDYA channel पर देख रहे हैं। सत्र पूरी तरीके से लाइव है, इंटरैक्टिव है। जी हाँ, आप हमें फ़ोन कर सकते हैं, हमारे एक्सपर्ट से जुड़ सकते हैं। फ़ोन नंबर है 8800440559। अगर आप अपनी कोई राय, अपनी प्रतिक्रिया, सुझाव, कोई भी आपके मन में प्रश्न है आज के टॉपिक से जुड़ा हुआ हमारे साथ साझा करना चाहते हैं तो आप हमें ईमेल लिखिए। हमारा ईमेल आईडी है D T H dot class nine at C I E T dot N I C dot in. और आज जो ये सत्र हम आपके लिए लेकर आए हैं, जो ये पाठ है कबीर के सबद, इस पर और ज़्यादा रोशनी डालेंगे, हमें इसे पूरे विस्तार से समझाएंगे हमारे एक्सपर्ट। आज हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं डॉ._गिरीश_कुमार_तिवारी। सर नमस्कार, स्वागत है आपका।
नमस्कार हरप्रीत जी और सभी दर्शकों को भी नमस्कार।
जी, हम आपको बताना चाहेंगे कि सर सहायक प्रोफेसर हैं NCERT के भाषा शिक्षा विभाग से। सर, इससे पहले कि हम सत्र में और गहराई में जाएं और आप जो शब्द हैं उन्हें समझाएं, उनका भावार्थ हमें बताएं, सबसे पहले ये बताएं कि आज के सत्र में हम क्या सीखने वाले हैं और इसका अधिगम प्रतिफल क्या होगा।
आ, हरप्रीत जी, सीखने की जहाँ तक बात है तो कबीरदास जी जो भक्तिकालीन संत रहे हैं और इन्होंने सामाजिक कुरीतियों के खिलाफ में गुरु की महत्ता के संदर्भ में जाति पाति ऊंच नीच के जो भेदभाव समाज में फैला था, इनके संदर्भ में जो बातें कही हैं, मुख्य रूप से तीन रूपों में इन्होंने अपनी बातों को कहा है, जिसको हम साखी, सबद और रमैनी के रूप में जानते हैं।
जी। हम्म, हम्म। जी। जी।
और तीन तीनों का जो संग्रह है वो बीजक नाम से किया गया है। तो हम इन्हीं तीन में से शब्द की आज बात कर रहे हैं।
हम्म।
तो शब्द के माध्यम से हम वास्तव में ये जानेंगे आज कि कबीर दास के समय में समाज में क्या विषमताएं थी, क्या कुरीतियां फैली हुई थी, क्या वो आज भी उतनी ही प्रासंगिक है और हमारा उसके प्रति क्या दायित्व बनता है, हम उनसे बच कैसे सकते हैं और समाज के लोगों को कैसे जागरूक कर सकते हैं, इन विषय पर उनमें बात की गई है।
हम्म। जी। हम्म। बिल्कुल। हम्म।
तो आज हम यही सीखेंगे, जानेंगे और चूंकि ये हमारी नवी कक्षा के पाठ्य पुस्तक में शामिल भी है तो हमारा जो अधिगम प्रतिफल होगा, हम उसको अगर सरल शब्दों में कहना चाहें तो हम ये कह सकते हैं कि विद्यार्थी जो है कबीर दास की रचनाओं से संबंधित जागरूक <coughs> जान सकेंगे, कबीर दास की रचनाओं को, साखी शब्द रमैनी के विषय में जान पाएंगे और जो दो शब्द इसमें प्रस्तुत किए गए हैं उनके अर्थ को समझ पाएंगे।
हाँ जी। जी सर, आपने बहुत विस्तार से हमें बताया कि आज हम क्या सीखने समझने वाले हैं। तो सर, सबसे पहले कि हम सबद पर जाएं, उनके भावार्थ को समझें, मैं आपसे ये जानना चाहूँगी जो हमारे संत कवि कबीर जी थे, इन्होंने काफ़ी कुछ लिखा है जैसे कि आपने बताया, और इनकी रचनाएं आज भी उतनी ही रेलेवेंट हैं जितनी कि उस समय थी। वो परिस्थितियाँ काफ़ी मिलती जुलती हैं। सर, इनके बारे में थोड़ा अगर हम इनके जीवन परिचय के बारे में थोड़ा बात कर लें तो सब you know समझ पाएंगे उनको बेहतर।
बिल्कुल सही कहा आपने अर्पित जी, और मेरा ये मानना है कि कबीर दास जी आज किसी परिचय के मोहताज नहीं रहे हैं।
हम्म।
ये हिन्दी साहित्य में और भक्तिकालीन संत कवियों में अग्रगणी नाम है।
जी।
इनके पीछे दो बातें रही हैं, क्यों ये इतने मशहूर हो गए, प्रसिद्ध हो गए, क्यों ये इतना नाम जो है इतना बड़ा हो गया है।
हम्म।
सबसे पहली बात तो ये है कि इनकी भाषा बहुत सरल रही है।
हम्म।
इन्होंने अपनी रचनाओं में जिस भाषा का प्रयोग किया गया है वो आम जनमानस के जो दैनिक जीवन के शब्द थे, जो वो अपने रोजमर्रा के जीवन में अपने कामों को करने के लिए, अपने विचारों को प्रकट करने के लिए जिन शब्दों का प्रयोग करते थे, उन्हीं शब्दों से इन्होंने रचनाएं कही हैं, अपनी बात को उन्हीं शब्दों के माध्यम से प्रकट किया है, पहुंच पाए हैं।
जी। ज़्यादा जनमानस तक वो पहुंच पाए। जी।
क्योंकि भाषा इतनी सरल है कि सबको लगता है कि अरे ये तो मेरी बात है।
हम्म। बिल्कुल बिल्कुल।
तो जब हमें ये लगता है कि ये हमारी बात है तो हमारा एक संबंध उन रचनाओं से या उस रचनाकार से जुड़ने लगता है, हम उन्हें अपना समझने लगते हैं।
बिल्कुल।
तो ऐसे ही कबीर दास जी के साथ हुआ और वो जनमानस पर उनका बहुत गहरा प्रभाव पड़ा है।
असर हुआ। जी।
पहली बात तो ये हो गई।
हम्म।
दूसरी बात कि उन्होंने सामाजिक कुरीतियों के पर चोट किया अपनी रचनाओं के माध्यम से।
हम्म।
सामाजिक कुरीतियों को पर चोट किया, गुरु की महत्ता की बात की और धर्म के नाम पर जो आडंबर फैले हुए थे, उन आडंबरों के प्रति भी लोगों को जागरूक करने का काम किया।
जी। हम्म। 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 जागरूक किया, जी।
उन्होंने ये कहा कि ये सारी चीज़ें जो हैं आवश्यक नहीं है। इसलिए भी चूंकि वो उस समय की समस्याओं पर बात कर रहे थे तो इसलिए भी वो जनमानस से बहुत ज़्यादा जुड़ पाए और मशहूर हो पाए।
हम्म।
फिर भी हमारे विद्यार्थियों तक एक संक्षिप्त परिचय जाना चाहिए कि उनका जन्म कब हुआ, कहाँ हुआ, मृत्यु कब हुई।
जी।
तो जन्म जो है उनका तेरह सौ अंठानवे ईस्वी में काशी में हुआ और मृत्यु 1518 ईस्वी में मगहर नामक स्थान पर हुई थी।
जी।
इनकी रचनाएं जो है, जैसा कि मैंने पहले भी बताया कि साखी, सबद और रमैनी के नाम से इनकी रचनाएं हैं।
हम्म। जी।
और अगर हम खोजें कि साखी जैसी रचना कहाँ है तो वैसे हिंदी साहित्य में वो नहीं मिलेंगी।
हम्म।
ये सारी रचनाएं बीजक नामक ग्रंथ में संकलित की गई हैं।
ओके।
उन, उस ग्रंथ में साखी को अलग दिखाया गया है, सबद को अलग दिखाया गया है, रमैनी को अलग दिखाया गया है। अब ये कैसे अलग हैं?
हम्म।
मुझे याद आ रहा है कि जब पिछली कक्षा में मैंने कबीरदास जी के साखियों पर बात की थी तो मैंने बताया था कि साखी जो है आकार में सबसे छोटी रचना है कबीरदास जी के संदर्भ में, और वो दोहा छंद में लिखी गई है।
हम्म। हम्म।
इसीलिए बहुत लोग भ्रम से कबीर के दोहे भी कहते हैं।
बिल्कुल, बिल्कुल।
वास्तव में वो साखी है। साखी मतलब सीख, यानी वो अपने उपदेश, उपदेशात्मक रचनाएं हैं जो वो अपने शिष्यों को, अपने अनुयायियों को कह रहे हैं कि भाई जीवन में इस प्रकार के कार्य करने चाहिए।
हम्म। चाहिए, बिल्कुल।
सबद अगर देखा जाए तो अपने स्वरूप में थोड़ी बड़ी होती है, साखी की तुलना में ये बड़ी है और इसकी लंबाई जो है वो निश्चित नहीं कि ये चार लाइन की हो गई या चालीस लाइन की, ये चार की भी हो सकती है और चालीस पंक्तियों की भी हो सकती है।
जी। जी। ओह! 40 जी, जी।
लेकिन साखी के संदर्भ में यह निश्चित है कि वो दो पंक्तियों की होती है जिसमें चार चरण होते हैं, प्रत्येक पंक्ति में दो दो चरण होते हैं।
हम्म।
ये दोहा छंद की विशेषता होती है।
जी।
सबद जो है उनको कहा गया कि गेयात्मक है, यानी ये गाए जा सकते हैं, इसको किसी न किसी राग में गाए जाने की परंपरा है।
हम्म। हम्म।
तो जहाँ जहाँ शब्द को संकलित किया गया है जिन जिन ग्रंथों में भी, वहाँ पर बगल में राग दे दिया गया है कि इस शब्द को किस राग में हम गा सकते हैं।
हम्म।
अब ऐसा नहीं कि जैसा दिया गया है उसी राग में वो रूढ़ है कि सिर्फ उसी राग में गाया जा सकता है, ऐसा भी नहीं है, लेकिन ज़्यादातर उसको उसी राग में गाने की परंपरा रही है।
बिल्कुल। बिल्कुल। हम्म। हम्म।
रमैनी सबद से थोड़ा हटके इसलिए हो जाती कि इसमें गेयात्मकता के लक्षण होना कोई अनिवार्य नहीं है।
हम्म।
और ये बेसिकली क्या कि इसमें उल्टी बातें कही गई है, उलट बांसी तरह की चीजें होती हैं।
अच्छा।
इसमें किसी बात को समझाने के लिए व्यंग्यात्मक रूप से बातें की जाती हैं।
जी जी।
तो रमैनी पर हम कभी बाद में चर्चा करेंगे।
बिल्कुल।
आज का हमारा विषय है शब्द। तो शब्द पर हम आते हैं।
जी, तो बिल्कुल, हम आते हैं उनके भावार्थ को समझते हैं और कुछ मुख्य शब्द भी आप हमारे छात्रों को बताएँगे।
हम्म, उससे पहले मैं शब्द क्या है इस पे थोड़ी और बात कर लेता हूं, क्योंकि शब्द की उत्पत्ति जो है वो शब्द से ही हुई है।
जी, ज़रूर ज़रूर। हम्म।
शब्द का अपभ्रंश रूप कह ले हम शब्द हो गया।
जी।
अब शब्द को अगर राजस्थान के परिदृश्य में देखा जाए तो इसका अर्थ वहां आवाज से लिया जाता है।
हम्म।
किसी चीज पर आघात करने यानी चोट करने की आवाज, या बंधी हुई रस्सी को जब हम खींच कर छोड़ते हैं तो जो उससे आवाज आती है, या फिर किसी चीज को टूटने फूटने से उत्पन्न हुई आवाज है, इन सबको वहां पर शब्द कहा जाता है।
हम्म। जी।
अब यहाँ पर मैंने इसका क्यों जिक्र किया, क्योंकि शब्द से और आवाज से क्या संबंध है ये भी हमारा जानना जरूरी है, तभी हम समझ पाएंगे कि क्यों इसको शब्द कहा गया।
हम्म। बिल्कुल बिल्कुल।
शब्द क्या है? ये भी एक प्रकार की आवाज ही है जो हमारे शरीर के भीतर जो हमारा श्वास है, जो प्राणवायु है, वो जब विभिन्न अंगों से टकराती है तो एक आवाज की उत्पत्ति होती है, वही शब्द है।
हम्म। हम्म।
मैं बोल रहा हूं तो शरीर की श्वास वायु जो है विभिन्न उच्चारण स्थानों पर, मुख के विभिन्न अंगों पर जो है वो टकराती है, घर्षण होता है, उसके फलस्वरूप जो आवाज उत्पन्न होती है वो अक्षर के माध्यम में हो सकती है, वो शब्द के माध्यम में है, वो वाक्य के माध्यम में है, मूल इकाई तो ध्वनि ही है।
हम्म। हम्म। जी। हम्म हम्म हम्म।
तो ये भी आवाज है, इसलिए शब्द को आवाज कहा गया। अब कैसी आवाज?
हम्म। <laughs>
तो आत्म अनुभूति की आवाज। हमारी जो अनुभूति है, जो हम खुद के विषय में समझते हैं, जो हम संसार के विषय में समझते हैं, जो हम ईश्वर के विषय में समझते हैं, इनकी जो अनुभूति है इसका प्रकटीकरण जब हम करते हैं तो साहित्य में इसे शब्द का नाम दिया गया,
हम्म। यानी जब हम आत्मविश्लेषण करते हैं, मनन चिंतन करते हैं, उसके बाद जब हम अपनी धारणाओं को व्यक्त करते हैं तो वो सबद बन जाती है, यानी आवाज़ बन जाती है।
व्यक्त करते हैं। यहाँ पर हम थोड़ा सा आपसे मेरा इत्तेफाक नहीं है, आत्मविश्लेषण थोड़ा संकुचित शब्द हो जाता है, क्योंकि आत्मविश्लेषण में मैं सिर्फ खुद के विषय में सोचता हूं और समझता हूं, लेकिन यहाँ पर खुद की बात नहीं है, सिर्फ अपनी बात नहीं है, पूरे संसार के विषय में, संसार से परे जो ईश्वर की बात होती है उनके संदर्भ में जो भी, जितनी भी बातें हम अनुभूत करते हैं और हमारी उस अनुभूति के फलस्वरूप जो हमारी धारणा बनती है, जो हमारे विचार बनते हैं, उसका जो प्रकटीकरण है वो आत्म शब्द कहलाया है।
हम्म। जी जी। हम्म, बिल्कुल बिल्कुल। संसार की बात है। हम्म। जी, जी।
सरल शब्द में देखें तो किसी भी संत या महात्मा की जो वाणी है या जो भजन है उसको हम शब्द कह सकते हैं।
हम्म।
जैसे कबीर दास जी के शब्द हुए, दादू दयाल के शब्द हुए, एवं नाथ संप्रदाय में जो गोरखनाथ की परंपरा रही है उस संप्रदाय में भी शब्द कहने की परंपरा रही है।
जी, गुरबाणी में शब्द होते हैं।
हाँ, गुरुवाणी में आपको बहुत सारे शब्दों का संकलन मिल जाएगा, राग सहित कि किसको किस राग में गाना है।
जी। जी। बिल्कुल, बिल्कुल।
तो इस प्रकार से शब्द को हम सरल शब्दों में अपने विद्यार्थियों के लिए हम कहें तो संत या महात्मा की वाणी या भजन कह सकते हैं।
जी।
और इसके विषय में मैंने बताया इसके स्वरूप के विषय में कि ये गेय हुआ करती है, इसमें हम अपने विचारों की बात करते हैं, ये बड़े भी हो सकते हैं, छोटे भी हो सकते हैं।
हम्म।
इसमें एक खास बात ये होती है कि इसकी एक कोई पंक्ति ऐसी होगी जिसको हमें दोहराना होता होगा, जिसको हम संगीत की भाषा में टेक लेना कहते हैं। तो एक कोई पंक्ति जरूर ऐसी होगी जहां की हम इस उस पंक्ति को दोहराते हैं, फिर अगली पंक्ति पर जाते हैं।
जी, हम गुरबाणी में भी सर रहाओ आपने शब्द लिखा है।
हाँ, और रहाव शब्द जो है वो टेक के लिए ही प्रयोग होता है।
जी, बिल्कुल। बिल्कुल, काफ़ी गुरबाणी में भी हम उसको पढ़ते हैं। जी।
अब शब्द पर आते हैं।
बिल्कुल।
दो शब्द आज हम पढ़ेंगे क्योंकि हमारे पाठ्यपुस्तक में दो ही शब्द का संकलन किया गया है, सात या आठ साखियां हैं और दो शब्द हैं।
हम्म। जी।
पहला शब्द है मोको कहा ढूंढे रे बंदे मैं तो तेरे पास में। इसमें कबीर दास जी, पूरी शब्द के शब्दार्थ मैं बताऊंगा अभी, लेकिन मूल बात यह है इसमें कि कबीर दास जी संसार के लोगों को कह रहे हैं, ये उपदेश दे रहे हैं कि ईश्वर जो है वो आपके भीतर है, वो सर्वत्र है, वो ऐसा नहीं कि किसी विशेष स्थान पर है जहां जाके आपको उसको ढूंढना है।
हम्म। हम्म। ढूंढना पड़े।
आवश्यकता है तो मन को एकाग्र करके उनके पास जाने की, उन्हें अपने भीतर ढूंढने की, अपने अंतर मन में ढूंढने की। और वो तभी होता है जब हम मन को एकाग्रचित करके उनका ध्यान करें।
हम्म। हम्म।
तो कहते हैं मोको कहाँ ढूंढे रे बंदे मैं तो तेरे पास में, नामय देवल नामय मस्जिद ना काबे कैलाश में, ना तो कौन क्रिया कर्म में नहीं योग बैराग में, खोजी होए तो तुरंत मिली हो पल भर की तलाश में, कहे कबीर सुनो भई साधो सब श्वासों की श्वास में।
हम्म।
ऐसे तो इसमें कुछ कठिन शब्द है नहीं, लेकिन फिर भी हम लोग एक लेते हैं एक बार।
जी।
मोको यानी मुझे, मुझे यहाँ पर ईश्वर के संदर्भ में कहा गया है।
हम्म।
बंदे इंसान मनुष्य के लिए कहा गया है। देवल यानी देवालय मंदिर की बात की जा रही है।
जी।
मस्जिद सब लोग इससे वाकिफ हैं, सब इनको जानते हैं कि मस्जिद जो है वो इस्लाम धर्म के आराधना का स्थान होता है।
हाँ। बिल्कुल।
ना काबे कैलाश में, कैलाश पर्वत जहाँ भगवान शिव का निवास स्थान माना जाता है, काबा जो मक्का मदीना में है, ये भी इस्लाम धर्म का एक प्रसिद्ध धार्मिक स्थल है।
हम्म। जी। जो जी। हम्म।
ना तो कौन क्रियाक्रम में, क्रियाक्रम का यहाँ पर अर्थ हुआ कि हम जो पूजा पाठ से संबंधित जो यज्ञ विधि विधान ये करते हैं उन उनकी बात की जा रही है यहाँ पर।
हम्म।
और योग वैराग्य यानी कि योग ले लेना, सन्यासी ग्रहण कर लेना, ये जो हमारी प्रक्रियाएं हैं उसकी बात की जा रही है।
हम्म।
तलाश जो है वो तलाश की बात की जा रही है, यानी खोजने की बात की जा रही है, ढूंढने की बात की जा रही है।
हम्म हम्म हम्म।
तलाश शब्द यहाँ मूल शब्द जो है वो तलाश है। और श्वास यानी सांस की बात की जा रही है, जो हमारी श्वास सांस वायु है, जो श्वास वायु है हमारी, उसकी बात की जा रही है।
हम्म।
तो कबीर दास जी कहते हैं कि मुझे जो तुम इधर उधर ढूंढते फिर रहे हो, तो मैं इधर उधर किसी खास विशेष स्थान पर नहीं हूँ।
नहीं।
न मैं मंदिर में हूँ, न मैं देवल, ना मैं देवल यानी कि न तो मैं मंदिर में हूँ, ना मैं मस्जिद में हूँ, नहीं मैं काबा में बैठा हूँ, नहीं मैं कैलाश पर्वत पे हूँ। मैं इन जगहों पर नहीं हूँ।
हम्म।
नहीं मैं योग ग्रहण कर लेने में हूँ, नहीं मैं संन्यास ग्रहण कर लेने में हमारी प्राप्ति आपको हो जाएगी, नहीं ये जो पूजा पाठ संबंधित ये जो विधि विधान है तरह तरह के, इन क्रियाकर्मों के फलस्वरूप भी मुझे आपकी प्राप्ति नहीं होगी।
जी।
क्यों नहीं प्राप्ति होगी? क्योंकि मैं जहां पर हूं वहां तो आप मुझे ढूंढ ही नहीं रहे हैं।
हम्म।
भाई ईश्वर को तो ये कहा गया कि वो तो सर्वत्र हैं।
हाँ, बिल्कुल।
जब सर्वत्र है, जब सभी जगह है, तो हमारे भीतर भी हैं, हमारे मन में है।
अंतर मन में, बिल्कुल। हम्म।
तो हमें अपने मन के भीतर, हमें अपने अंतर मन में उनको ढूंढने की जरूरत है।
बिल्कुल।
लेकिन हम क्या करते हैं कि मंदिर, मस्जिद, तीर्थ यात्रा और यज्ञ, संन्यास आदि चीजों में अपना समय नष्ट करते हैं और फिर भी अंत में हमें ईश्वर से साक्षात्कार नहीं होता है, ईश्वर की प्राप्ति, ईश्वर की अनुभूति नहीं होती है,
बिल्कुल। सर आप बिल्कुल सही कह रहे हैं। जैसे हम देखते हैं मंदिर, मस्जिद, गुरुद्वारे जा रहे हैं, हम दुनिया को शायद दिखा रहे हैं कि हम ये अच्छे कर्म कर रहे हैं, लेकिन अंदर मन में हम किसी का बुरा सोच रहे हैं, तो वो जो ईश्वर हमारे अंतर मन में सर्वत्र है, तो फिर वो हमें प्राप्त कभी नहीं होगा इस तरीके से।
बिल्कुल ही नहीं होगा।
जी।
क्योंकि अगर ईश्वर सर्वत्र है तो जो हमारे भीतर है वो आपके भीतर है, वो उनके भीतर, वो सबके भीतर पे है।
हम्म। बिल्कुल, सबके भीतर।
और सबके भीतर जब एक ही ईश्वर का वास है तो अगर हम किसी व्यक्ति विशेष का या समाज का अहित चाहेंगे, अहित करना चाहेंगे, उसका अहित सोचेंगे, तो ईश्वर कैसे अपनी एक ही सृष्टि के द्वारा दूसरे सृष्टि का अहित होने दे सकती है?
हम्म। दे बिल्कुल।
अगर ऐसा करेंगे तो हमें ईश्वर की समझ, ईश्वर की अनुभूति होगी ही नहीं।
नहीं होगी।
क्योंकि कबीरदास जी अंत में जो कह रहे, कहे कबीर सुनो भाई साधु।
हम्म।
साधु यानी सज्जन पुरुष की बात की जाती है। साधु का मतलब होता है सज्जन व्यक्ति, अच्छा कर्म जो होता है, तो इसीलिए संत महात्माओं को साधु भी कहा जाने लगा।
जी। कहा जाए जी।
तो कहते हैं कि हे महापुरुष, हे सज्जन लोग, इस बात को समझो कि वो सब श्वासों की सांस में है, यानी वो सारे मनुष्यों के भीतर में, हम जो श्वास लेते हैं, जो हमारी प्राण वायु है, उसी के भीतर उनका वास है।
हम्म।
तो हमें उसके भीतर ही ढूंढना है, हमें खुद के भीतर ढूंढना है। अब ये कैसे होगा?
हम्म।
खुद के भीतर हम कैसे ढूंढेंगे?
जी।
जब हम इस मोह माया से परे हो जाएंगे,
हम्म।
जब हम वास्तविकता को समझ जाएंगे, हम सामाजिक कुरीतियों से अपने आप को दूर करेंगे और समाज के लोगों को भी दूर करने का प्रयास करेंगे, जब हमारे अंदर सद्गुणों का वास होने लगेगा, तब धीरे-धीरे मनुष्य क्या होता है कि वो देवत्व की ओर प्राप्त करने लगता है।
और जो भी अ, घट रहा है अ, आपके आसपास जो भी परिस्थितियां हैं, उसमें ये मान लेना कि ये सब ईश्वर की मर्जी से हो रहा है, क्योंकि उसकी मर्जी के बिना पत्ता नहीं हिलता, तो वो मोह माया से काफ़ी हद तक मुक्त हो जाएगा।
जो हो रहा है वो उनकी मर्जी से हो रहा है और आगे जो होगा वो भी उन्हीं की मर्जी से होगा।
जी। बिल्कुल। मर्जी से होगा।
गोस्वामी जी ने कहा भी है रामचरितमानस में कि हुई है वही जो राम रची <laughs> राखा।
हम्म। जी।
जो उनकी मर्जी है, जो उन्होंने तय किया है, जो निश्चित किया है विधाता ने, वही होगा।
हम्म। जी।
ये भी हम लोग कहते हैं कि समय से पहले और वक्त से, समय से, वक्त, सॉरी, और हाँ, ऐसा एक कहावत भी बहुत प्रचलन में है।
वक्त से पहले और किस्मत से ज़्यादा कभी नहीं मिलता। जी, जी।
तो दोनों बातें सही हैं।
बिल्कुल, बिल्कुल।
तो सब कुछ ईश्वर की मर्जी पर है।
राइट।
तो हमें इस चीज को समझना होता है। तो जैसे जैसे मनुष्य के अंदर सद्गुणों का वास होने लगता है, वो सारे मनुष्यों को एक दूसरे के बराबर समझने लगता है कि सब मनुष्य जो है वो एक समान है।
हम्म।
तो जो ऊंच नीच जाति पाति का ये भेदभाव खत्म होने लगता है।
हम्म।
तो धीरे धीरे मनुष्य क्या है कि वो उसके अंदर देवत्व के गुणों का वास होने लगता है।
हम्म।
तो वो ईश्वरीय गुण के समीप होने जाता है और जैसे जैसे वो ईश्वरीय गुण के समीप होने लगता है, वैसे ही वैसे उसे ईश्वर की अनुभूति होने लगती है।
जी। जी, जी।
तो वो तभी हो सकता है जब हम इन सब चीजों से अपने मन को बाहर निकालकर और ईश्वर के ऊपर केंद्रित करें।
हम्म। बिल्कुल।
लेकिन होता क्या है, कबीरदास जी ने अपने एक साखी में कहा है कि मनवा तो दहु दिशि फिरे, यह तो सुमिरन नहीं, मन तो हमारा दसों दिशाओं में भटक रहा है।
बिल्कुल।
दिखावा तो हम कर रहे हैं ईश्वर की भक्ति का, ईश्वर की आराधना का, पूजा पाठ का, लेकिन मन तो हमारा दसों दिशाओं में भटक रहा है।
हम्म। जी।
तो जब तक हम इनसे न निकल पाते हैं तब तक हम कहीं भी ईश्वर की प्राप्ति नहीं कर पाएंगे।
हम्म। कर सकते।
और अगर इन चीज़ों से बाहर आ जाते हैं तो ईश्वर की प्राप्ति अपने आप हो जाती है। इसलिए ईश्वर को अपने मन में खोजने की बात आई।
जी।
दूसरा शब्द है, शब्द तक आने से पहले हम पहले इनके भावार्थ की बात कर लेते हैं, शब्दार्थों की बात कर लेते हैं।
जी।
इसमें कुछ शब्दों का प्रयोग किया गया है। जैसे एक शब्द आया है टाटी।
हम्म।
टाटी शब्द जो है वो पर्दे के लिए यहाँ पर प्रयोग किया गया है। जो बांस की कमाचियों के पतले पतले कमाचियों को जोड़कर जो दरवाजे पर पर्दे लगाए जाते थे उसको टाटी कहा गया है।
हम्म। हम्म। जी।
थूनी स्तंभ या टेक होता है, जो छप्पर वाले मकानों में एक ऐसे पिलर के रूप में एक गोल डंडा लगाया जाता है, सीधा सा बिल्कुल मोटा सा, उसको थूनी कहा जाता है।
हम्म, हम्म, जी, जी।
बलिंडा छप्पर के ऊपर एक मजबूत लकड़ी दी जाती है ताकि खपरैल जो है वो नीचे गिरे नहीं, तो वो बलिंडा कहलाता था।
हम्म।
शान, छानी यानी कि छप्पर।
जी।
भांडा फूट जाना, भेद खुलना, निरचू थोड़ा भी, चुए चूता है, रिश्ता है, बूठा यानी बरसा, खीना यानी क्षीण हुआ।
हम्म। जी।
ये कुछ शब्द आए हैं इसमें और हम लोग देख सकते हैं कि ये सब खपरैल के मकानों के संदर्भ में सारी बातें उन्होंने कही हैं।
हम्म। हाँ, बिल्कुल।
तो सब उस समय खपरैल के ही मकान होते थे सामान्यतः, तो सारी चीजें जो हैं वो,
जी। हम्म। जी, तो हम वो सबद भी देख लेते हैं और जी, समय हमारे पास सर थोड़ा कम है।
हाँ बिल्कुल वो शब्द हम देख लेते हैं।
जी, सर।
तो हम कोशिश करते हैं कि इस शब्द को हम लोग पूरा कर लें।
जी।
संतो भाई आई ज्ञान की आंधी रे, भ्रम की टाटी सबे उड़ाड़ी, माया रहे न बांधी रे, हितचित की दो थूनी गिरानी, मोह बलिंडा टूटा, त्रिशन छानी परी घर ऊपर, कुबुद्धि का भांडा फूटा। अर्थ मैं बाद में बताता चलूंगा सबका।
हम्म।
जोग जुगति करी संतो बांधी, निरचू चुए न पानी, कूड़ कपट काया का निकस्या, हर की गति जब जानी, आंधी पीछे जल बूठा, प्रेम हरि जन भीना, कहे कबीर भान के प्रगटे, उचित भयो तमघीना।
हम्म।
अब इसका अर्थ देखते हैं कि क्या कह रहे हैं कबीरदास जी।
जी।
संतो भाई आई ज्ञान की आंधी रे का मतलब है कि जब किसी व्यक्ति को आध्यात्मिक ज्ञान की प्राप्ति होती है, जब हमें इस लोक से, इस संसार से हट के उस लोक का ज्ञान प्राप्त होता है, पा-, पारलौकिक ज्ञान की प्राप्ति होने लगती है, जब हम अपने ईश्वर से, अपने इष्ट से जुड़ने लगते हैं, तो हमारे अंदर मौजूद सारी बुराइयां, सारी वासनाएं जो हैं वो खत्म हो जाती है।
हम्म। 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 जी, जी।
तो वही कह रहे हैं कि जब ज्ञान रूपी आंधी चलती है तो ये जो भ्रम रूपी, ये जो मोह माया रूपी बांस की टाटियां जो हैं वो उड़ जाती हैं, वो खत्म हो जाते हैं।
हम्म। उड़ जाते हैं।
स्वार्थ और लालच जैसे खंभे भी ज्ञान की आंधी में गिर जाते हैं। ज्ञान की वजह से मोह रूपी सांसारिक बंधन खत्म हो जाता है, तृष्णा रूपी छत धरती पर गिर जाती है और जो कुबुद्धि रूपी बर्तन हैं वो टूट जाते हैं।
हम्म।
इसमें बिंब का प्रयोग किया गया है। जो हमारे भीतर बुराइयाँ हैं उनको हम बाहरी बिंबों से प्रकट कर रहे हैं। जैसे छत के लिए, तृष्णा के लिए छत की बात की गई है, कुबुद्धि को बर्तन से बिंब कहा गया है, खंभे के स्वार्थ और लालच से दिखाया गया है।
हम्म।
जो हमारे आध्यात्मिक ज्ञान की प्राप्ति में जो बाधाएँ रही हैं उन सब का बिंब लेके यहाँ पर उन्होंने प्रयोग किया है।
जी।
साधु संतों ने योग साधना से फिर क्या किया कि छत बनाई जिस पर अज्ञान और सांसारिक मोह माया का पानी नहीं टपक सकता है। यही जो है इसका पूरा अर्थ है, क्योंकि ज्ञान की आंधी के बाद ईश्वर जो है वो प्रेम रूपी जल से सबको भिगो देता है।
जी।
तो कबीर दास का कहना है कि जब जब ज्ञान की आंधी चलती है, जब आध्यात्मिक ज्ञान की प्राप्ति होती है, तब तब स्थितियाँ जो है परिवर्तित होती है और वो स्थिति परिवर्तित होकर क्या करती है कि हमें हमारे भीतर की सारी बुराइयों से दूर करके हमें जो मानवोचित मूल्यों हैं, मूल्य हैं उससे लबरेज करती है, उससे पूर्ण करती है।
हम्म। यानी कि हमारे हृदय में, हमारे मन में जो मैल है, कुसंगतियों से, कुरीतियों से, बुराइयों से, निंदा से, वो सब धुल जाता है जब हम ईश्वर में चित्त लगाते हैं और फिर जो हम एक ज्ञान की तरफ जाते हैं तो ये अंधकार जो है अज्ञानता का कभी हमें इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ सकता।
सब कुछ धुल जाता है, नहीं पड़ता है।
जी, ये इतने सुंदर अ, शब्द हैं और इतना इनका महात्म्य है, मैं कहूँगी कि आज भी कितने प्रासंगिक हैं और इन्हें हम अपनी एवरीडे लाइफ जिसे कहते हैं कि अपने दैनिक दिनचर्या में अगर हम इनको अ, इनका पालन करें तो हम एक अच्छे इंसान बन सकते हैं। हर रोज़ अपने अंदर कोई ना कोई गुण हम लेकर आ सकते हैं। सर, इस पूरे पाठ के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। जी।
आपको भी धन्यवाद हरप्रीत जी, और सभी दर्शकों को भी धन्यवाद।
जी, इतने अच्छे से आपने समझाया, इतने सुंदर शब्द हमने सीखे। कक्षा नौवीं के हमारे छात्रों के लिए कबीर के सबद हमारा आज का पाठ था। और अब इस सत्र को यहाँ पर विराम देने से पहले हम आपको बताते हैं कि अब से कुछ ही देर में आप और कौन-कौन से हमारे सत्र देख सकते हैं। तो अब से कुछ ही देर में आप देखेंगे साइंस विषय के अंतर्गत हमारा सत्र, जिसका टॉपिक रहेगा force and laws of motion. इसके ठीक बाद हम आपके लिए सोशल साइंस विषय पर सत्र लेकर आएँगे और साढ़े तीन से चार बजे हम गणित का सत्र लेके आएँगे, एरिया के बारे में सीखेंगे। और चार से पाँच का जो समय रहेगा हमारे ऑनलाइन ट्रेनिंग सत्र का समय रहेगा, जिसमें हम डिजिटल ऐप्स, गेम्स के बारे में विस्तार से चर्चा करेंगे। इसके ठीक बाद पाँच बजे आप हमारा सहयोग सत्र देख सकते हैं और साढ़े पाँच से सवा छः बजे का समय रहेगा हमारे स्कूल लीडरशिप और डेवलपमेंट पर आधारित एक सत्र का। इसी के साथ ही मैं हरप्रीत कौर इस लाइव सत्र से आपसे लेती हूँ अनुमति। हमारे बाकी के ज्ञानवर्धक और शिक्षाप्रद सत्रों के लिए हमारे साथ जुड़े रहिए। नमस्कार।